Hello students, welcome to MOS classes, आज हम 7th class math and CRT के chapter number 3 की exercise 3.3 के question number 1 को solve करेंगे First question में हमसे कहा गया students, use the bar graph figure 3.3 to answer the following questions इस question में हमें एक bar graph दिया गया students और उसी bar graph से related हमें यहाँ पर दो parts दिये गए हैं, दो questions दिये गए हैं, जिनका answer हमें यहाँ पर देना है First question है which is the most popular pet और second question है how many students have dog as a pet तो यह bar graph हमें दिया गया students और यह bar graph किस से related है, pets owned by students of class 7 यहाँ 7th class के students के पास कौन से pet हैं यहाँ पर हमें बताया गया है अब सबसे पहले तो हम इस bar graph को read करेंगे कि इस bar graph में information क्या given है देखिए यहाँ y axis पर हमें क्या दिया गया है number of students 2, 4, 6, 8, 10 and 12 और x axis पर क्या दिया गया है, यहाँ पर हमें pets के नाम दिये गए है dogs, cats, rabbits, hamsters, others अब अगर आप यहाँ ध्यान से देखें तो जो dog है वो as a pet animal कितने students के पास है यहाँ पर अप चेक कर सकते हैं, 8 students के पास है ऐसे ही जो cat है, cat कितने students के पास है, 10 students के पास है rabbits कितने students के पास है, 2 students के पास है hamsters कितने students के पास है, देखे students यहाँ पर जो यह बार है यह कहा तक आया 4 और 6 के मिडल तक 4 और 6 के मिडल में क्या होगा 5 तो hamsters कितने students के पास है 5 students के पास है इसके डावा other animals यानि इन सब के डावा जो दूसरे animals है वो कितने students के पास है यहाँ पर आप देख सकते हैं कि यह जो बार आया कहा तक आया 2 और 4 के मिडल तक 2 और 4 के मिडल में क्या होगा 3 यानि other animals कितने बच्चों के पास है तीन बच्चों के पास है अब first question में हमसे पूछा गए students which is the most popular pet सबसे popular pet कौन सा है यानि के ऐसा कौन सा pet है जिसे सबसे ज़्यदा students ने पाला है अब यहाँ पर आप देख सकते हैं dogs कितने students के पास है 8 students के पास है cats कितने students के पास है 10 students के पास है और यहाँ पर आप चेक कर सकते हैं cats अगर 10 students के पास है तो बाकी सारे बार तो इससे छोटे हैं तो इसका मतलब cat जो है यह सबसे popular pet है यानि सबसे ज़्यदा students के पास जो pet animal यहाँ पर दिखाया गया है वो है cat, कितने students के पास 10 students के पास तो first question का answer है cat इसके second question में हमसे पूछा गया है how many students have dog as a pet यानि कितने students के पास dog animal as a pet है तो यहाँ पर आप देख सकते हैं dog कितने बच्चों के पास है कितने students के पास है 8 students के पास है तो यहाँ पर answer रहेगा 8 students I hope students आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया होगा अगर आपको हमारा यह वीडियो पसंद आया है तो इसे लाइक, शेर और सब्सक्राइब कीजिए थैंक यू